देखो अब Bill of Exchange जो हम लोगों ने डिस्कस किया था उसका पूरा एक रिवीजन हम लोग क्विक वे में डिस्कस कर लेते हैं, क्या कंसेप्ट था पूरे चैप्टर का, सारी एंट्रीज में ईच एंड एवरीथिंग आपको रिवाइज करता हूँ। सब लोग ध्यान से सुनना, बातें कोई नहीं करेगा, है ना, ठीक है। ऐसा नहीं मैं पढ़ाता रहूँ तुम बातें करते रहो आपस में, पूरा ढंग से समझ लेना। तो अब देखो, हमने चैप्टर स्टार्ट किया था Bill of Exchange. अब मैंने आपको ये बताया था कि जब भी हम लोग Bills of Exchange की बात करते हैं, Bill of Exchange बेसिकली क्या है, एक डॉक्यूमेंट है अंडर विच एक्ट, बोलो, अंडर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट, ठीक है ना। तो Bill of Exchange is a document under Negotiable Instrument Act 1881, ठीक है। Bill of Exchange एक डॉक्यूमेंट है, कौन से एक्ट के अंदर, Negotiable Instrument Act. Bill of Exchange जब भी ड्रॉ करते हैं हमेशा एक बात ध्यान रखना, Bill of Exchange के अंदर तीन पार्टीज होती है, ठीक है। एक तो होता है ड्रॉर, अच्छा ये ध्यान रखना नेगोशिएबल में एक और इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको कहते हैं प्रोमिसरी नोट। आपको एक और इंस्ट्रूमेंट मिल सकता है जिसको कहते हैं प्रोमिसरी नोट। अकाउंटिंग पर्पस के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता। जैसे मान लो ऐसा बोला जाए कि A draw a Bill of Exchange, या ऐसा बोला जाए A draw a promissory note, आपकी अकाउंटिंग सेम रहनी है, ठीक है। बेसिक डिफरेंस थ्योरेटिकल होता है, वो मैं अभी आपको समझाता हूँ क्या डिफरेंस होता है, ठीक है ना। Bill of Exchange के अंदर क्या होता है, हमेशा ध्यान रखना तीन पार्टीज होती है। Bill of Exchange में हमेशा ध्यान रखना कितनी पार्टीज होती है, तीन। पहले को क्या बोलते हैं हम लोग, ड्रॉर। बोलो पहली पार्टी कौन सी होती है, सेकंड कौन सी होती है, ड्रॉई, और थर्ड कौन सी होती है, पेई। मेरी बात फिर से ध्यान देना, अब Bill of Exchange is a document under Negotiable Instrument Act, जिसमें ड्रॉअर क्या बोलता है ड्रॉई को कि आप मेरे को एक्सेप्टेंस दो कि ड्यू डेट को या तो आप बेरर को दोगे या जो ये पर्सन रजिस्टर्ड होल्डर है उसको आप पेमेंट कर दोगे इसका, ठीक है ना। तो drawer is a person who makes the bill. Drawer कौन होता है, वो बंदा जो बिल को बनाता है, ठीक है ना। The person who draws the bill is known as drawer. जो बिल को एक्सेप्ट करता है, जो बिल को एक्सेप्ट करता है वो होता है ड्रॉई, और जिसको ड्यू डेट पे पैसा मिलेगा वो होता है पेई। जिसको ड्यू डेट पे पैसा मिलेगा वो होता है पेई, ठीक है। तो बोलो Bill of Exchange में कितनी पार्टीज होती है, तीन। कौन कौन सी, ड्रॉअर, ड्रॉई और payee. The person who draws the bill is known as, the person who accepts the bill is known as, and due date जिसको पेमेंट मिलेगा वो कहलाता है पेई। अच्छा अब मेरे को एक बात बताओ, Bill of Exchange क्या होता है, it is a document made by drawer. ध्यान समझना, it is a document made by drawer, ये इसको एक्सेप्ट करता है। जबकि प्रोमिसरी नोट क्या होता है, जैसे मान लो मैंने कहा इसमें दो ही पार्टीज है, एक तो ड्रॉअर और एक यहां पर ड्रॉई प्रॉमिस करता है कि मैं आपको इस दिन पैसा दे दूंगा। एक केस में तो क्या, ड्रॉअर ने बिल बनाया, बोला मैं आपके ऊपर एक बिल ड्रॉ कर रहा हूं, आप मेरे को इस दिन पैसा देना। प्रोमिसरी नोट क्या होता है, ये ड्रॉई बनाता है, बोलता है मैं प्रॉमिस कर रहा हूं मैं आपको इस दिन पैसा दे दूंगा। तो promissory note is a document. Promissory note में सिर्फ कितनी पार्टीज होती है? तो आप इसको और जो डिटेल डिफरेंस है, अभी अकाउंटिंग पर्पस के लिए मेरे को सिर्फ इतनी ज्यादा डिटेल डिफरेंस, आप लोग जब लॉ के अंदर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट पढ़ोगे, ठीक है ना, आपके फाउंडेशन लेवल पे वो कवर्ड है, तो वहां आप बहुत डिटेल में डिफरेंस पढ़ लोगे इसको, ठीक है। मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ अकाउंट से ध्यान रखना, Bills of Exchange में तीन पार्टीज होती है, ड्रॉअर, ड्रॉई, पेई। प्रोमिसरी नोट में सिर्फ दो पार्टीज होती है, ड्रॉअर और ड्रॉई। ड्रॉई प्रॉमिस करता है मैं आपको इस दिन पैसा दे दूंगा, ठीक है। बिल नहीं होता उसमें, ड्रॉई बना के देता है कि मैं आपको एक नोट लिख के दे रहा हूं, मैं इस दिन आपको पैसा दे दूंगा, ये प्रॉमिस करता है वो, है ना। नहीं, वो ड्रॉअर एंडोज नहीं करता। प्रोमिसरी नोट के बहुत लिमिटेड फीचर होता है as compare to Bill of Exchange, ठीक है ना। तो इसका बहुत डिटेल डिफरेंस, मैं अकाउंटिंग पर्पस के लिए दोनों सेम है, आप तो ये ध्यान रख लेना, ठीक है। अच्छा, फिर मैंने आपको यहां पर एक कंसेप्ट बताया था बच्चों, मैच्योरिटी डेट निकालने का। मैच्योरिटी डेट मैंने आपको ये बताया था, हमेशा निकालते कैसे, जो बिल की ड्यू डेट है प्लस कितने दिन जोड़ दो ग्रेस के, तीन दिन, ठीक है। मैच्योरिटी डेट जब भी निकालनी हो हम लोग क्या करते हैं, ड्यू डेट के अंदर कितने दिन जोड़ देते हैं ग्रेस के, तीन दिन, ठीक है। अब यहां पे ध्यान रखना, मैच्योरिटी डेट अगर आपका बिल लेट से ड्रॉ किया आपने एक जनवरी चौबीस को, ड्यूरेशन है तीन महीने का। अगर आपने बिल को ड्रॉ किया एक जनवरी चौबीस को और लेट से ड्यूरेशन कितने टाइम का है, तीन महीने का, तो बोलो बिल मैच्योर कब होगा, एक अप्रैल, और इसमें कितने दिन और जोड़ दोगे तो बिल का मैच्योरिटी डेट कौन सा आ जाएगा, फोर्थ अप्रैल, ठीक है। अच्छा, मैच्योरिटी डेट को लेट से अज्यूम करो अगर पब्लिक हॉलीडे है, अगर maturity date is a public holiday then bill will mature one day earlier. Bill एक दिन जल्दी मैच्योर होगा अगर मैच्योरिटी डेट क्या है, पब्लिक हॉलीडे। और मान लो मैच्योरिटी डेट अगर इमरजेंसी हॉलीडे है then bill will mature next working day, ठीक है, कौन सा। अच्छा, जब भी ड्यूरेशन डेज में गिवन हो, देखो यहां पर एक चीज समझना, जैसे मान लो ऐसा लिखा है एक जनवरी चौबीस और लिखा है थर्टी डेज। अब thirty days is not equal to one month, ये इक्वेशन नहीं सेट करना आप। थर्टी डे मतलब एक महीना नहीं है, एक जनवरी चौबीस है, कितने दिन है, तीस दिन। अब जब भी आपको ड्यूरेशन डेज में गिवन हो, date of drawing the bill कभी इंक्लूड नहीं करना है अपने। Whenever the duration is given in days, never include date of drawing the bill. मतलब इस केस में आप थर्टी डेज कौन सी तारीख से काउंट करोगे, सेकंड से। गेटिंग माय पॉइंट? सेकंड से लेकर आप थर्टी डेज काउंट करो, तीन दिन जोड़ दो। अब मान लो अगर ऐसा लिखा है एक फरवरी चौबीस और लिखा है एक महीना, मतलब एक मार्च आ जाएगा, ठीक है ना। और मान लो एक फरवरी चौबीस लिखा है और ऐसा लिखा है तीस दिन, तो एक मार्च नहीं होगा। फिर आप काउंट करो, दो तारीख से काउंट करो, फरवरी में कितने दिन हो गए सत्ताईस, मार्च के स्टार्टिंग कितने दिन, मतलब तीन मार्च, तीन दिन और जोड़ दो तो कौन सा हो गया छह मार्च। तो जब भी ड्यूरेशन डेज में गिवन हो डेज काउंट करो, बट डेज काउंट करने में date of drawing the bill को इंक्लूड नहीं करोगे आप, ठीक है। और मंथ में तो डायरेक्ट मंथ ले लो। अच्छा, अगर बिल का मैच्योरिटी पंद्रह अगस्त को आ रहा है, बताओ पंद्रह अगस्त होगा तो फोर्टीन, और मान लो फोर्टीन अगस्त लेट से संडे, तो थर्टीन आ जाएगा। समझे बात को, गेटिंग माय पॉइंट? अच्छा, मान लो सिक्सटीन अगस्त इमरजेंसी हॉलीडे हो गया और सत्रह अगस्त संडे है, तो अठारह तारीख चला जाएगा। बोलो आई बात समझ में, क्लियर है पूरा? तो इस सिचुएशन में कोई डाउट? ठीक है। अच्छा, अब अज्यूम करो, मान लो there are two person X and Y. X अगर बिल ड्रॉ करता है वाई के ऊपर, एक्स अगर बिल ड्रॉ करता है वाई के ऊपर, तो बोलो ड्रॉअर कौन है? एक्स अगर बिल ड्रॉ करता है वाई के ऊपर, तो बोलो ड्रॉअर कौन है? एक्स। और अगर वाई एक्सेप्ट करता है तो बोलो ड्रॉई कौन है? वाई। अच्छा, हमेशा ध्यान रखना, जो बंदा बिल को एक्सेप्ट करता है, जैसे मान लो आपको ऐसा लिखा है Y accept the bill, Y accept मतलब वाई की बुक्स में क्या है? बिल्स पेएबल। ये ड्रॉ करता है मतलब इसकी बुक्स में क्या है? अब ये चीज हमेशा ध्यान रखना, जो आपका डेटर होता है ना, debtor converts to bill receivable, और जो क्रेडिटर होता है ना, वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? जैसे अज्यूम करो एक्स ने गुड्स सेल किया वाई को, तो एक्स क्या एंट्री करता है, वाई क्या एंट्री करता है। अच्छा बताओ इस केस में बेटा एक्स की बुक्स में वाई कौन है और वाई की बुक्स में एक्स कौन है? अब बताओ अगर एक्स बिल ड्रॉ करता है वाई के ऊपर, तो बताओ वाई डेटर है ना, डेटर किसमें कन्वर्ट हो जाता है? तो ये एंट्री कैसे करेगा? और ये क्रेडिटर है, ये एंट्री कैसे करेगा? तो बताओ बिल ड्रॉ कौन करता है हमेशा? क्रेडिटर। बिल ड्रॉ कौन करता है हमेशा? और बिल एक्सेप्ट कौन करता है हमेशा? डेटर। समझे बात को? बिल एक्सेप्ट कौन करता है? बिल एक्सेप्ट वाई ने किया, बिल बनाया किसने? एक्स ने। बोलो यहाँ तक कोई दिक्कत? वापस समझाऊं तो Bills of Exchange के अंदर बोलो कितनी पार्टीज है? तीन। कौन कौन सी है बोलो? ड्रॉर, जो बिल बनाता है वो कौन होता है? जो बिल एक्सेप्ट करता है वो, और जो ड्यू डेट को पैसा मिलेगा वो पे। प्रोमिसरी नोट में कितनी पार्टीज है? दो, एक तो ड्रॉर और एक ड्रॉई, ठीक है। मैच्योरिटी डेट अगर पब्लिक हॉलिडे है तो इमरजेंसी हॉलीडे तो अच्छा, अगर ड्यूरेशन डेज में गिवन है तो date of drawing the bill को इंक्लूड करना है, नहीं, मंथ में गिवन है तो आप उस पर्टिकुलर मंथ से स्टार्ट कर दो, ठीक है। डेज ऑफ ग्रेस कितने होते हैं? तीन। अच्छा, bill of, bill of exchange always बनाता कौन है बिल? क्रेडिटर। एक्सेप्ट कौन करता है? डेटर। अच्छा, डेटर किसमें कन्वर्ट होता है? Bill receivable, receivable. Debtor convert होता है बिल, डेटर से पैसा आना है इसलिए बिल रिसीवेबल हो गया। क्रेडिटर किसमें कन्वर्ट होता है? Bill payable. जो बंदा एक्सेप्ट करता है उसकी बुक्स में क्या होता है हमेशा? आपको बोला एक्स एक्सेप्ट द बिल, मतलब एक्स की बुक्स में क्या है? बिल्स पेबल, और जो ड्रॉ करता है वो bill receivable. Bill is drawn by drawer, bill, bill is drawn by drawer या creditor, bill is accepted by drawee या डेटर। बोलो यहाँ तक कोई डाउट? इसके बाद हमने डिस्कस किया था कि ये जो ड्रॉअर होता है, अब बताओ इस केस में ड्रॉअर कौन है? एक्स। अब ये जो ड्रॉअर होता है इसके पास क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं बिल को लेकर के। तो ड्रॉअर के पास हमेशा ध्यान रखना, there are four options available with the drawer with respect to bill. कितने ऑप्शन होते हैं? फोर। कितने होते हैं? चार। अब पहला ऑप्शन जो होता है वो होता है बिल को वो क्या करे, अपने पास रख दे टिल मैच्योरिटी। पहला ऑप्शन होता है वो बिल को अपने पास रिटेन करे टिल मैच्योरिटी। तो first option with the drawer is to retain the bill till maturity. Second option is the drawer is to discount the bill with the discount bill with the third option is to and fourth is to stand for collection. तो पहला ऑप्शन समझना, पहला ऑप्शन होता है रिटेन करे टिल मैच्योरिटी। तो these are the option available drawer और ड्रॉई। ड्रॉअर किसके पास ये ऑप्शन अवेलेबल है बोलो? ड्रॉअर। पहला क्या है? रिटेन। अब अज्यूम करो एक्स ने एक बिल ड्रॉ किया, लेट से वाई के ऊपर बिल का वैल्यू था फिफ्टी थाउजेंड। अब बिल ड्रॉ किया तो बिल ड्रॉ करने की एंट्री ये क्या करेगा, ये क्या करेगा? अच्छा बताओ, अगर ड्यू डेट तक, अगर ड्यू डेट तक एक्स ने बिल अपने पास ही रखा तो बोलो क्या करेगा एक्स एंट्री? अच्छा बताओ इस केस में वाई क्रिएट हुआ कि क्लोज हुआ? क्लोज। तो ये वाई कौन सी कैटेगरी है? सेकंड हेड। वाई कौन सी category? Second category under bill receivable first. अच्छा एक्स लायबिलिटी सेकंड। चलो समझ में आता है। तो बिल पेबल क्रिएट हुआ, एक्स क्रेडिटर क्लोज हुआ, बिल रिसीवेबल क्रिएट हुआ, वाई डेटर क्लोज हुआ। बोलो यहाँ तक कोई डाउट? अब अगर एक्स बिल को अपने पास ही रिटेन करेगा टिल मैच्योरिटी तो बोलो एक्स क्या एंट्री करेगा? बैंक टू बी आर। बोलो वापस क्या एंट्री करेगा? अच्छा ये अगर अपने पास ही रहेगा क्या एंट्री करेगा? बिल पेबल टू बैंक। कौन सी डेट को?
कौन सी डेट को? तो ये वाला केस कौन सा हुआ? When bill is retained till. अच्छा बताओ इस केस में बैंक असेट, बैंक कौन सी कैटेगरी है? फर्स्ट और second? Bill receivable second category, good. Bill payable second category, liability bank second category asset. बोलो यहाँ तक कोई डाउट? क्लियर है? अब एक ऑप्शन ये हो गया रिटेन टिल मैच्योरिटी। सेकंड क्या हो सकता है? बिल को क्या करे? डिस्काउंट विद द। अच्छा अज्यूम करो एक्स को पैसों की जरूरत है और एक्स क्या करता है, इस बिल को बैंक से डिस्काउंट करा देता है। अब मान लो पचास हजार का बिल था और लेट से वन थाउजेंड रुपी बैंक बोलता है हमारा डिस्काउंटिंग चार्जेस है। अब बताओ डिस्काउंटिंग चार्जेस किसकी बुक्स में एक्सपेंस है? एक्स का एक्सपेंस है कि वाई का एक्सपेंस है? अच्छा बिल क्यों डिस्काउंट कराया बताओ? किसको? वाई को जल्दी चाहिए थे क्या? एक्स को। अच्छा बताओ इस केस में ये वाली एंट्री होगी कि नहीं होगी जो सर्कल बाकी किया, ये होगी कि नहीं होगी? ये वाली होगी क्या? नहीं। क्यों नहीं होगी? क्योंकि ड्यू डेट को बैंक को पैसा मिलना है। अब ये बिल एक्स के पास नहीं रहा, बिल ड्रॉ किया पचास हजार का, डिस्काउंटिंग बैंक से कराया एक हजार, बैंक ने डिस्काउंटिंग चार्जेस लिया, तो बोलो एक्स को कितना पैसा मिला? डिस्काउंटिंग चार्जेस तो अच्छा बैंक फर्स्ट और second category, discounting charges first और second category and bill receiver first और सेकंड सेकंड। अच्छा बोलो इसकी वाई क्या एंट्री करेगा? वाई क्या एंट्री करेगा? बातें नहीं, मैं पता है ये समझ में आया? कोई डाउट? ठीक है, तो अब बताओ bank discounting charges to B R, ये किसकी बुक्स में होगी? वाई को एंट्री करेगा क्या? नहीं। अच्छा ड्यू डेट को जब पैसा मिलेगा, अब बैंक किससे पैसा कलेक्ट करेगा बताओ? वाई से। तो एक्स क्या एंट्री करेगा बताओ? कुछ नहीं। वाई क्या एंट्री करेगा? बिल पेबल टू बैंक। बोलो आई बात समझ में? कोई डाउट? अच्छा ये डिस्काउंटिंग चार्जेस किसकी बुक्स में एक्सपेंस आएगा? क्या वाई को कोई मतलब है इससे? नहीं। तो this is, this was the case when bill is, bill is, now third case when bill is endorse किसको करेंगे बताओ? डेटर को कि क्रेडिटर को? क्रेडिटर को। एंडोर्स किसको करेंगे? एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर। अच्छा वाई एंडोर्सेस टू जेड, एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई, कृतार्थ, एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, वाई एंडोर्स करता है जेड को, पॉसिबल है क्या? क्यों नहीं पॉसिबल है? बिल एक्स के पास है। अच्छा बताओ, अगर एक्स एंडोर्स करता है जेड को, पॉसिबल है? तो इस केस में ड्रॉअर कौन है? ड्रॉई कौन है? पेई कौन है? जेड। अच्छा सेकंड वाले केस में ड्रॉअर कौन था? ड्रॉई कौन था? पेई बैंक। पेई वॉज बैंक को मिल रहा है ना पैसा ड्यू डेट पे। अब एक्स ने एंडोर्स किया जेड को, तो बोलो एक्स की बुक्स में जेड कौन होगा? क्रेडिटर। और जेड की बुक्स में एक्स कौन होगा? डेटर। ठीक है। अच्छा अब जब बिल ड्रॉ किया, ये एंट्री क्या करेगा? ये क्या करेगा? X to bill payable, bill draw की। अब जब ये बिल एंडोर्स कर देगा इसको, क्या करेगा ये? अच्छा बताओ इस केस में जेड फर्स्ट की सेकंड? सेकंड। जेड फर्स्ट की second? Second. Category bill receivable second. ये क्या एंट्री करेगा? ये क्या एंट्री करेगा? बिल आया टू। अच्छा इसमें एक बिल रिसीवेबल फर्स्ट की second? Asset first, good. X asset second. बोलो आई बात समझ में? ठीक है। अब ड्यू डेट को जब पैसा आया, जेड किससे रिकवरी करेगा? जेड किससे रिकवरी करेगा? वाई से। अब जेड जब वाई के पास गया तो एक्स क्या एंट्री करता है? कुछ नहीं। वाई क्या करेगा? कैश या बैंक? ये क्या एंट्री करेगा? बिल रिसीवेबल। बोलो आई बात समझ में? एनी डाउट? तो this was the case when bill is endorse to creditor. बोलो यहां तक कोई दिक्कत? ठीक है। तो अब बताओ, how many parties are there in bill? Bill is drawn by drawer, bill accepted by due date को पैसा किसको मिलता है? What are the options available to the drawer? पहला till retain till, second discount with the bank, third endorse to creditor, fourth is send to bank for collection. Send to bank for collection भी नहीं कराया मैंने, ठीक है ना, वो अपन बाद में डिस्कस कर लेंगे जब, ठीक है, इंपॉर्टेंट है नहीं वो। बोलो यहां तक कोई डाउट? अब नेक्स्ट कंसेप्ट, इसके बाद मैंने आपको बताया था रिटायरमेंट ऑफ बिल का। डिसऑनर के पहले मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था, that was now retirement of bill. Now what is meaning of what retirement? Maturity के पहले बिल को पे कर देना, ठीक है ना। रिटायरमेंट ऑफ बिल का मतलब क्या होता है? When bill is paid before maturity. जब बिल का पेमेंट हो जाता है मैच्योरिटी के पहले तो वो कहलाता है रिटायरमेंट ऑफ बिल। अच्छा बताओ, अज्यूम करो एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, ड्रॉ किया था 1 जनवरी 24 को, 50,000 का बिल था, 3 मंथ्स का बिल था, ठीक है, 3 मंथ्स का बिल था। एक्स जाकर के वाई को ऐसा बोलता है 1 मार्च को कि मैं आपको आज ही पे करने को तैयार हूं। अब जब बिल ड्रॉ किया तो एंट्री क्या करेगा ये?
X to bills payable, ये एंट्री करी 1 जनवरी को। अब एक्स जाकर के वाई को ऐसा बोलता है 1 मार्च को कि मैं आपको पैसा आज ही देने को तैयार हूं। तो मेरे को एक बात बताओ, अगर एक्स जाकर के वाई को ऐसा बोलता है कि मैं पैसा आपको आज 1 मार्च को ही देने को तैयार हूं, बट मेरे को कुछ फायदा मिलेगा क्या? बोलता है हाँ मैं तुमको फायदा दूंगा और लेट से 10% का फायदा दूंगा। कितना फायदा दूंगा? 10%। अब बताओ कौन किसको देगा? एक्स वाई को बेनिफिट दे रहा है, वाई एक्स को दे रहा है? एक्स वाई को दे रहा है, ठीक है। अच्छा अब बताओ अगर एक्स वाई को बेनिफिट दे रहा है तो 50,000 पे 10% 2 महीने का रिबेट मिलेगा? 2 महीने का मिलेगा क्या? कितने महीने का? अच्छा क्यों 1 महीने का? क्योंकि 1 महीना ही बाकी है अभी, वो 1 महीना जल्दी दे रहा है ना पैसा, तो कितना रिबेट मिलेगा? अच्छा बताओ अगर यही पेमेंट लेट से वो 1 फरवरी को कर देता, अगर वो यही पेमेंट वो कब कर देता, तो बोलो कितने का रिबेट मिलता? 2 महीने का। बोलो आई बात समझ में? अब ये जो रिबेट है, ये रिबेट किसकी बुक्स में एक्सपेंस है? एक्स, और किसकी बुक्स में इनकम है? अच्छा अब बताओ इस केस में एक्स क्या एंट्री करेगा? बैंक टू रिबेट। आप रिबेट बोलो या डिस्काउंट बोलो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। और ये क्या एंट्री करेगा? और रिबेट क्या है? इनकम है। तो देखो अब रिटायरमेंट ऑफ बिल क्लियर है। तो जब भी बिल का पेमेंट मैच्योरिटी के पहले होता है वो कहलाता है रिटायरमेंट। अच्छा इसको रिबेट बोलो या डिस्काउंट बोलो कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है ना। इसकी बुक्स में एक्सपेंस है, इसकी बुक्स में इनकम है वो। बोलो यहां तक कोई डाउट? तो whenever the bill is paid before maturity it is known as retirement of the bill. बोलो यहां तक कोई डाउट? अच्छा अब इसके बाद मैंने आपको अगला कंसेप्ट बताया था डिसऑनर ऑफ बिल का। अब डिसऑनर ऑफ बिल का मतलब क्या होता है? अगर ड्यू डेट को मान लो ड्रॉई पेमेंट नहीं करता है तो वो कहलाता है कौन सा केस? और जब भी बिल डिसऑनर होता है, जब भी बिल डिसऑनर होता है तो हमेशा देयर इज अ सिचुएशन कि अगर नोटिंग चार्जेस इनकर होते हैं, नोटिंग चार्जेस हमेशा ध्यान रखना, it is expense in the books of drawee. पे कोई भी करे बट खर्चा किसकी बुक्स में आएगा? मतलब एक्सपेंस बुक होगा in the books of drawee. पे कौन करेगा? जो बिल का होल्डर है। अब मान लो अगर एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, अब अगर मान लो ड्रॉ किया, एंट्री ऐसे करी B R to Y X to bills पे, मान लो 50,000 का बिल था, अब एक्स ने मान लो अपने पास रिटेन किया टिल मैच्योरिटी, ड्यू डेट को पैसा मांगने गए, पैसा देने को मना कर दिया। अब पैसा देने को मना किया तो नोटिंग को क्या करना पड़ेगा, सर्टिफाई कराना पड़ेगा। और अज्यूम करो नोटिंग चार्जेस इनकर्ड हुए एक हजार रुपए के, नोटिंग चार्जेस कितने इनकर्ड हुए? अब ये जो एक हजार रुपए के नोटिंग चार्जेस इनकर्ड हुए, ये किसकी बुक्स में एक्सपेंस आएगा? It will be treated as expense in the books of Y. But बताओ इसको पे कौन करेगा इंस्टेंटली? तो एक्स क्या करता है, ऐसे पे करता है टू, कितना पेमेंट कर देता है, इक्यावन हजार, sorry to, to bank. Noting charges कितने पे करेगा, ठीक है ना, बैंक की बजाय भी इसको क्या कर दो, बिल कैंसिल हो गया। कितना बिल कैंसिल हो गया, फिफ्टी, और कितनी रिकवरी करेगा इससे, दोबारा डेटर बना दिया। समझे बात को? अच्छा, इस केस में ये क्या एंट्री करेगा, टू। अब एक्स की बुक्स में वाई कितना डेटर है, तो वाई की बुक्स में एक्स कितना क्रेडिटर होगा, समझे बात को? अच्छा, इस केस में बताओ वाई अगेन फर्स्ट है कि सेकंड है? फर्स्ट कैटेगरी, यहां पर bill payable, second liability, noting charges X, liability first. समझ में आया? कोई डाउट? अच्छा, अज्यूम करो बिल ड्रॉ किया, ये सेम एंट्री हुई, इस बिल को अज्यूम करो डिस्काउंट करा दिया विद द बैंक, और बैंक ने आपसे वन थाउजेंड डिस्काउंटिंग चार्जेस ले लिए। बैंक ने वन थाउजेंड आपसे डिस्काउंटिंग चार्जेस, डिस्काउंटिंग चार्जेस किसने पे किया होगा? एक्स ने। तो बैंक क्या करता है, एक्स को कितना पैसा देता है, फोर्टी नाइन, इसकी ये कोई एंट्री नहीं करता है। अब मैच्योरिटी को बैंक किससे कलेक्ट करेगा पैसा? वाई से। किससे कलेक्ट करेगा? तो बताओ जब मैच्योरिटी को अगर वाई पेमेंट करने को मना कर दे तो बैंक किसके खाते को डेबिट कर देगा? एक्स के। अब मान लो बैंक ने फाइव हंड्रेड नोटिंग चार्जेस इनकर किए, तो बैंक एक्स से कितनी रिकवरी कर लेगा? फिफ्टी थाउजेंड, और वाई को क्या बना देगा? डेटर। अच्छा, वाई क्या करेगा बताओ? एक्स को क्रेडिटर बनाएगा, वो बैंक को जानता ही नहीं है।
चलो आई बात समझ में। और थर्ड केस, मान लो एक्स ने क्या किया, बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर और लेट से बिल एंडोर्स कर दिया जेड को, तो जब एंडोर्स किया था तब एंट्री क्या की थी, इसने क्या की थी, और मान लो फिफ्टी थाउजेंड का बिल था, अब ड्यू डेट को मान लो डिसऑनर हो गया। अच्छा बताओ इस केस में नोटिंग चार्जेस इंस्टेंटली कौन पे करेगा, जेड। तो जेड वो रिकवरी क्या वाई से करेगा कि एक्स से करेगा? जेड को पता ही नहीं वाई कौन है, तो जेड रिकवरी किससे करेगा, जेड क्या करेगा, एक्स को डेटर बनाएगा, अपना बिल कैंसिल करेगा और नोटिंग चार्जेस जो इनकर किए। अच्छा एक्स क्या करेगा, एक्स को देना किसको है, जेड को, और लेना किससे है, तो एक्स क्या करेगा, और ये वही एंट्री करेगा same, bill payable noting charges to X. चलो आई बात समझ में, इसमें कोई डाउट? तो this was the case of dishonour of the bill, this was the case of, और लास्ट केस जो था वो रिन्यूअल ऑफ अ बिल। अब रिन्यूअल मतलब क्या होता है, नाम बता, रीन्यू, मतलब दोबारा से फ्रेश बिल बना देना। इसका मतलब क्या होता है, cancellation of old bill and drawing a, और फ्रेश बिल के ऊपर क्या एप्लीकेबल हो सकता है, इंटरेस्ट किसकी बुक्स में एक्सपेंस है, ड्रॉई, और किसकी बुक्स में इनकम है। तो जब भी इंटरेस्ट आएगा एक्स क्या एंट्री करेगा, इनकम है, और वाई क्या एंट्री करेगा, समझे बात को। अब हो सकता है इंटरेस्ट अगर मान लो इमीडिएट पे कर दिया, इसने रिसीव किया और इसने इमीडिएट पे कर दिया, तो ये क्या करेगा, कैश टू, और ये पे करेगा तो, और वापस फ्रेश बिल बन जाएगा। ये रिन्यूअल का केस है। बोलो कोई डाउट? तो साथ में करेगा तो बीआर के अंदर जुड़ जाएगा वो अमाउंट, बीआर टू वाई हो जाएगा फिर उसके। बट आप इंटरेस्ट ड्यू जरूर करना, ऐसा नहीं करना बिना इंटरेस्ट ड्यू करे बिल रिसीवेबल, वरना वाई बुक्स में नेगेटिव चला जाएगा। आप इंटरेस्ट जैसे मान लो पांच सौ रुपए की इंटरेस्ट की एंट्री है, अब आपने ये वाली एंट्री स्किप कर दी और डायरेक्ट ये वाली एंट्री में इंटरेस्ट क्लब कर दिया आपने, तो फिर गलत हो जाएगी, क्योंकि आपने वाई के ऑलरेडी वाई पचास हजार का डेटर था, आपने क्रेडिट पचास पांच सौ कर दिया, तो ये एंट्री करना भूलना नहीं, ये ध्यान रिन्यूअल के केस। कोई दिक्कत? ठीक है, तो ये अपन ने पूरा Bills of Exchange का कंसेप्ट डिस्कस किया। बोलो। हाँ हाँ, देखो एंडोर्समेंट के केस में एक जो डाउट है वो डिस्कस कर लो। एंडोर्समेंट के केस में जब भी डिसऑनर होता है, मान लो एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, एंट्री कैसे करी? हाँ।
वो भी बता दूं एक बार, मैं एक केस प्रॉपर ले लेता हूं, ध्यान समझ लो। अज्यूम करो एक्स ने बिल ड्रॉ किया वाई के ऊपर, वैल्यू था फिफ्टी थाउजेंड। मैंने आपको एक एग्जांपल करा भी रखा है कॉपी में, आप देखो ना एक बार, तो डेटा पूरा एक बार मैं उसी डेटा को समझा देता हूँ ना। मैंने एक एग्जांपल आपको करा रखा है, a bill was drawn by Ram on Sohan on one one six twenty three. वो एग्जांपल से समझा दूं एक बार। देखो मैंने एक वो एग्जांपल करा रखा है, मिला। A bill was drawn by Ram on Sohan on 1 June 23 for 72,000, duration 3 month. अब 1 जून 23 को राम ने बिल ड्रॉ किया किसके ऊपर, कितने का, in full settlement of his debt of 74। तो अब बताओ फर्स्ट जून को क्या एंट्री करेंगे ये, B R discount allowed to, और ये क्या एंट्री करेगा, ये एंट्री ऐसे करेगा, ठीक है, ये क्लियर है। अब बिल कितने का है, 72,000 का। अब आगे बोल रहे ये बिल राम ने किसको एंडोर्स कर दिया, ये बिल राम ने किसको एंडोर्स कर दिया, मोहन को, in full settlement of his debt of 73,000। अब राम ने बिल ले जाकर के एंडोर्स किसको कर दिया, मोहन को, कितने का डेट सेटल करने के लिए। तो बताओ राम अपनी बुक्स में एंट्री कैसे करेगा, टू, तो ऐसा लगता है हर, देखो ध्यान दो वापस, ठीक है ना। अरे नयन अब सुनो एक बार, अब इस केस में ये बिल राम ने किसको एंडोर्स कर दिया, कितने का डेट सेटल करने के लिए, 73, तो इसको डिस्काउंट मिला। अब मोहन क्या बोलेगा, मोहन बी आर आया, कितने का बिल आया, कितना डिस्काउंट दिया और किससे आया, बोलो समझ आता है, इसमें कोई डाउट क्लियर है। अब ड्यू डेट को क्या हुआ, बिल एंडो बिल डिसऑनर हो गया। अब बिल किसके पास था बताओ, और बिल डिसऑनर हो गया। अब बताओ नोटिंग चार्जेस इमीडिएटली कौन पे करेगा? नोटिंग चार्जेस कितना इनकर किया? तीन सौ रुपए। अब ये क्या बोलेगा, मेरे को राम से कितने रुपए लेने हैं? ये डिस्काउंट किस बात का देगा जब पैसा ही नहीं आया तो? तो मोहन क्या बोलेगा, इतने चाहिए तो राम को क्या बना दें, डेटर। क्या करें बिल को, जो डिस्क बिल 72 का जो डिस्काउंट था ये वाला, ये कैंसिल कर दिया और टू, बोलो ये बात समझ आती है? अच्छा इसी तरह अब राम क्या बोलेगा, मेरे को पैसा किससे लेना है और देना किसको है, तो राम अपनी बुक्स में कैसे एंट्री करता है, जो डिस्काउंट अलाउड था सोहन को वो भी कैंसिल करेगा। आप देखो राम की बुक्स में डिस्काउंट अलाउड था ना 2000 का, वो कैंसिल करेगा। डिस्काउंट जिसको मिला था वो कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि सामने वाले बंदे मोहन ने कैंसिल कर दिया ना, वो कैंसिल हो गया। टू समझ आया? इसको देना इतना है, डिस्काउंट इसका कैंसिल, इसने कैंसिल कर दिया, इसको मिला वो कैंसिल हो गया और इसको डेटर बना दिया। और उसकी बुक्स में तो रूटीन एंट्री जो होती है, डिस्काउंट रिसीव कैंसिल हो जाएगा उसकी बुक्स में बस। ये सोहन की बुक्स में डिस्काउंट रिसीव कैंसिल होगा, बिल पेबल कैंसिल होगा, नोटिंग चार्जेस खर्चा आ जाएगा तो राम। ठीक है, ये वैसे मैं ऑलरेडी करा चुका हूं एक बार, है ना। अब बोलो और किसको क्या डाउट है, वापस पूछ लो जो डाउट्स है। और किसी को कुछ डाउट है क्या, बोलो। अब पूछेंगे नहीं क्या? नहीं अभी नहीं कैंसिल करना। लीप ईयर आपको अगर क्वेश्चन स्पेसिफाई करे तो करना है, वरना नहीं करना है। अपने को 28 डेज मानते ही करना है ना। बोलो बोलो।